नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना चैनल KISAN PARIWAR में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हेमराज बनारसी आपको एक छोटी सी टिप्स बताना चाहूँगा। किसान भाइयों देखिए, जैसा कि इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है कि इस खेत की गेहूँ की हार्वेस्टिंग हो चुकी है। अब इस खेत के अंदर जो नरोई दिख रही है, इसको कतई ना जलाएँ। इससे क्या होता है कि किसान भाइयों कि जो हमारे खेत की उर्वरक क्षमता होती है वो बहुत कम हो जाती है। जो हमारे खेत के अंदर केचुए होते हैं, जो किसानों का मित्र कहा जाता है, वो जल जाते हैं। तो किसान भाइयों, आप विशेष तौर से ध्यान रखिए कि कत-, कतई भी खेत के अंदर आग ना लगाएँ, जिससे प्र-, पर्यावरण का प्रदूषण भी होता है और हमारी कृषि की उर्वरक क्षमता होती है वो बहुत कम हो जाती है। और किसान भाइयों, हम एक गलती और भी कर बैठते हैं। जिन किसान भाइयों की क्या होता है कि जैसा कि क-, कटाई होने के बाद में हमारे जो पाइप पड़े रहते हैं, वो पाइप को ऐसे धूप में पड़े रहते हैं या उनका कभी यूज भी होता है तो वैसे हो जाते हैं, पड़े रहते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा किसान भाइयों, देखिए ये कास्ता का पाइप है, ये पाइप का कलर ऐसा फेट हो गया, ये धूप के अं-, धूप के अं-, अंदर पड़ा होने के कारण पूरा काला हो जाता है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि इस पाइप को, इसका नीचे का हिस्सा देखिए कैसा कलर है, और अभी ये दो चार दिन हुए हैं इसकी कटाई हुए गेहूं के खेत की, और ये ऊपर का हिस्सा ऐसा हो गया। किसान भाइयों, यदि हमको ज़रूरत है कि पाइप ऊपर ही पड़ा रहे या हमारी कुछ मजबूरी है कि पाइपलाइन नहीं गाड़ सकते या अन्य कारण हो, तो इस पाइप को कम से कम धूप में रखें, और यदि धूप में रखना है तो उसके ऊपर पुराने टाट या कुछ भी ऐसा कुछ डाल, डाल दें जिससे कि पाइप ख़राब ना हो। एक आप लोगों के लिए एक छोटी सी टिप्स है भाइयों, या आपका अपना दोस्त हेमराज बनारसी। जय हिंद, जय भारत।